हाय गाइस welcome और welcome back to my channel and guys आज की हमारी क्लास में मैं आपको कुछ अलग टाइप के फ्लावर्स बनाना सिखाऊँगी और थोड़े से टफ होंगे, आपको टफ लगेंगे बट गाइस प्रैक्टिस करते रहिए जब तक आपसे नहीं बने। लास्ट uh, क्लास में भी मैंने आपको कुछ फ्लावर्स बताए थे एंड ये उससे अभी थोड़े टफ होने वाले हैं एंड थोड़े से डिफरेंट होंगे। एंड गाइज अच्छा लगता है ना जब आप कुछ दूसरों से अलग बनाते हो एंड लोग आपकी तारीफ़ करते हैं कि यार उसके डिज़ाइंस ना बाकी लोगों से अलग हैं, तो काफ़ी अच्छा फील होता है, है ना। तो आज मैं आपको ऐसे ही कुछ डिफरेंट फ्लावर्स बताने वाली हूँ जो आपने बहुत कम देखे होंगे। सो या गाइज वीडियो को पूरा देख लेना एंड अगर चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो एंड बेल आइकन को हिट ज़रूर कर लो जिससे आपसे कोई भी क्लास मिस ना हो। एंड गाइज मैंने वैसे तो चैनल पे पोस्ट डाल दी थी, लेकिन फिर भी मैं आपको बता देती हूँ कि जो भी मेहंदी के क्लासेस होंगे वो आपको वीक में दो बार मिलेंगे, यानी कि संडे और थर्सडे को आपको मेहंदी के क्लासेस मिलेंगे दो बजे। एंड अदर डेज़ जो भी होंगे ना, अदर डेज़ में आपको मेहंदी के डिज़ाइंस मिलेंगे, क्योंकि कुछ लोगों के कमेंट्स भी आते हैं कि वो क्लासेस लेते हैं बट प्रैक्टिस के लिए डिज़ाइंस, या कुछ लोग जिनको मेहंदी लगानी आती है ऑलरेडी उनको डिज़ाइंस चाहिए होते हैं। सो I decided कि वीक में दो क्लासेस होंगी एंड बाकी डेज़ में हम डिज़ाइंस देखेंगे, ठीक है। मैं डिज़ाइंस अपलोड करूँगी। सो गाइस वीडियो पे बने रहना, पूरा देखना वीडियो और आपको फ्लावर्स बहुत अच्छे लगेंगे। एंड गाइस ज़्यादा डिले ना करते हुए हम फटाफट से वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो गाइस सबसे पहले हम सीखेंगे लोटस। मतलब इसमें सीखने वाला कुछ नहीं है, बचपन में आपने ड्राइंग में लोटस कई बार बनाया होगा। एंड मैं इसलिए बता रही हूँ क्योंकि लोटस ज़्यादातर जो नेगेटिव स्पेस मेहंदी होते हैं ना, डार्क स्पेस वाले, उसमें ज़्यादातर लोटस का यूज़ होता है। सो, लोटस बनाना आ, मुझे नहीं लगता कि मुझे आपको सिखाना चाहिए, आपको ऑलरेडी आता होगा, बचपन में आपने बहुत बनाया होगा। सो, मैं इसको काउंट इसलिए कर रही हूँ क्योंकि इसकी ज़रूरत हमें पड़ती है मेहंदी डिज़ाइंस में, तो इसलिए मैं इसमें ज़्यादा कुछ नहीं बता रही हूँ क्योंकि ये आप लोग ऑलरेडी जानते होगे बनाना, तो बस मैं बना रही हूँ। एंड अगर आप नहीं भी जानते हो, वैसे ऐसा होता नहीं है कि कोई लोटस बनाना ना जाने, क्योंकि बचपन में सबने ड्राइंग तो पढ़ी ही होती है, तो आप बना लोगे आराम से। तो that's why मैं इसमें इसमें ज़्यादा कुछ बताने वाला है नहीं। And negative space mehndi guys बहुत ही अट्रैक्टिव लगती है और बहुत ज़्यादा ट्रेंड में भी है, बहुत लोग लगाते हैं नेगेटिव स्पेस मेहंदी। और कलर एक तो बहुत अच्छा आता है क्योंकि थिक होती है काफ़ी, तो कलर भी बहुत अच्छा आता है उसमें।
एनीवे मैं आ, आपको टाइम टू टाइम सारी चीज़ें सिखाऊंगी, don't worry. जो चीज़ें फ़र्स्ट सीज़न में कवर नहीं हो पाई थी वो सेकंड सीज़न में कवर ज़रूर होंगी। सो, या ये हमारा लोटस बन गया है। एंड अभी हम चलते हैं नेक्स्ट फ्लावर। अभी मैं आपको रोज़ बनाना सिखाऊंगी। ओके, सो रोज़ मैं आपको टू टाइप्स से सिखाऊंगी, दो तरीके का रोज़ बनाना बताऊंगी मैं आपको। तो पहले हम देखते हैं जो थोड़ा सा सिंपल पड़ेगा आपको। तो उसके लिए क्या करना है, आपको एक स्पाइरल बनानी है, नॉर्मल स्पाइरल जो आपने पिछले क्लासेस में सीखी है ऑलरेडी। सो आपको ये इस तरीके की एक स्पाइरल बनानी है, ठीक है। अभी आपको क्या करना है कि इसको आधा सेमी सर्कल इसके आउटर में आपको बनाना है। बस ध्यान रखना कि ये लाइंस आपस में जॉइन ना करें। सेमी सर्कल बना लिया। अभी आपको सेंटर से थोड़ा सा एक कर्व लेना है, इस तरीके से एक कर्व बना लिया आपने, है ना। और इस वाले एज को इस तरी इसी तरीके से कर्व में घुमाते हुए आपको यहाँ से मिला देना है, ठीक है। अभी हमें क्या करना है कि इस लाइन को हम करेंगे थोड़ा सा डबल, बट नीचे हम इसको ज्वाइन नहीं करेंगे। इस तरीके से हम इसको अलग रखेंगे एंड इसको हम दूसरी तरफ से सी बनाते हुए इससे मिला देंगे, सी, है ना। तो इतना यहाँ तक I think काफ़ी इजी रहा होगा आप लोगों के लिए, है ना। अभी हम क्या करेंगे कि बाकी इसको हम सर्कल को आधा और ड्रॉ करेंगे ऊपर की तरफ, ठीक है। अभी इसमें हम छोटे छोटे लीव्स बनाएंगे इस तरीके से, है ना। यहाँ तक भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अभी हमें क्या करना है कि एक और लाइन इसको आउट डबल करना है हमें, और इस तरीके से। इसमें ध्यान बस ये रखना है कि लाइंस आपस में जॉइन ना करें, अदरवाइज वो मैसी हो जाएगा काफ़ी, ठीक है। तो यहाँ पर भी हमें ऐसे लीव्स लेनी है और आप टू कर्व्स की लीव्स ले सकते हैं, रोज़ में ज़्यादातर वही यूज़ होती हैं। और सेकंड लीफ आप यहाँ से ले सकते हैं। उसको थोड़ा सा आपको एक कर्व पहले बड़ा लेना है, then छोटा लेना है एक कर्व, और उसको इस तरीके से नीचे ज्वाइन करना है, ठीक है। इस तरफ भी हम ऐसा ही करेंगे। पहले हमने टू लीव्स की ये ली, दूसरी लीफ हम बनाएंगे लेकिन उसको एक कर्व थोड़ा सा बड़ा एंड दूसरा नीचे की तरफ लेते हुए और उसको ऐसे ज्वाइन कर देंगे, ठीक है। अभी नीचे हम थोड़ा सा इसकी जो ग्रीन लीव्स होती है ना, रोज़ में आपने देखा होगा ग्रीन लीव्स, तो उसको थोड़ा सा ड्रॉ करेंगे। तो ये बहुत ही आसान है, छोटी छोटी पतली पतली सी लीव्स बनानी है आपको।
इस तरीके से टाइनी लीव्स होती हैं ये, तो बस इस तरीके से इनको बनाना है एंड that's it. अभी आपको क्या करना है कि जितनी भी आपने लीव्स बनाई हैं इसको आपको फिल करना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड कर देती हूँ क्योंकि वीडियो फालतू में लंबा करने से कोई मतलब नहीं है। यहाँ आपको सारी लीव्स को सिर्फ फिल करना है, ओके। एंड यहाँ पर एक मिस्टेक मुझसे भी हो गई आपको बताते बताते, हमें इस लाइन को भी डबल करना था, तो मैं इसको यहीं से कट कर देती हूँ, बट आप इसको डबल कर लेना, जैसे हमने इस साइड किया है ना उसी तरीके से हमें इस साइड भी करना था। वो आपसे बात करते करते मेरे माइंड से ही निकल गया। तो इस तरीके से करना है, ठीक है। ओके, ये लाइंस जॉइन नहीं होनी चाहिए, तो इस बात का आप ध्यान रखना। तो अभी आप देख सकते हो कि कितना प्यारा रोज़ टर्न हो चुका है, बहुत ही प्यारा टर्न आउट हुआ है रोज़। और इसको Mehndi Designs में बनाओ, बहुत अच्छा लुक आता है। एंड अभी मैं आपको सेकंड रोज़ बताती हूँ जो इससे थोड़ा सा अलग है, मतलब कुछ चीज़ें सेम है, कुछ थोड़ा सा अलग है। आपको जो भी आसान लगे आप उसको ट्राई कर सकते हो। उसको फिल नहीं करना है, इसको हमने फिल किया है। सो या नेक्स्ट रोज़ देख लेते हैं। तो उसमें आपको स्पाइरल नहीं बनानी है, उसमें आपको सिंपली बस इस तरीके से दो बार घुमाना है एंड इसको इस तरीके से आपको नीचे लाना है, ठीक है। ये हुक टाइप का हमने बना लिया। अभी हमें क्या करना है कि इसको ना यहाँ से लेके और जैसे हमने ये वाली लीव्स बनाई थी ना, इस तरीके से हमें इसको ज्वाइन करना है। ये हमने कर लिया, ठीक है। उसके बाद हमें क्या करना है कि यहाँ से लेके इसको ऐसे मिलाना है और इसको हमें ज्वाइन कर देना है इसमें, ठीक है। अब इसको भी हम यहाँ से लेके और यहाँ नीचे ज्वाइन कर देंगे। इतना समझ में आया आपको? फिर बचा हुआ जो हमारा ये स्पेस है इसमें हम छोटी सी लीफ बनाएंगे इस तरीके से, ठीक है। अभी इसके अराउंड हम इस तरीके से लीव्स बनाएंगे, जैसे हमने इसमें बनाई है वैसे ही हम इसके अराउंड बनाएंगे, बट हम यहाँ पर कोई लाइन का स्पेस नहीं देंगे, ओके। एंड इसको हम बाहर की तरफ कर्व लेंगे, then हम इस तरीके से कर्व लेके इसको हम ऐसे ज्वाइन करते चलेंगे। आप तीन कर्व ले सकते हो, दो कर्व ले सकते हो, टोटली आप पे डिपेंड कर सकता है। ये बाहर की तरफ कर्व लेने हैं आपको एंड इसमें अंदर छोटे-छोटे कर्व इस तरीके से करने हैं।
एंड इस तरीके से बहुत ही जल्दी आपका एक रोज़ बनके तैयार हो गया है गाइस। देखते ही देखते पता भी नहीं चला और हमारा ब्यूटीफुल सा रोज़ निकल के आ गया है। एंड इसमें हम शेडिंग करेंगे। ओके गाइस, इसको हमें फिल नहीं करना, इसमें हम शेडिंग करेंगे। सो शेडिंग मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी अच्छे से कि शेडिंग किस तरीके से करनी है। अभी चलते हैं फिलहाल हम नेक्स्ट फ्लावर की तरफ। ओके, सो नेक्स्ट फ्लावर में आपको क्या करना है कि आपको एक पहले स्पाइरल लेना है, ठीक है। नेक्स्ट फ्लावर का बेस जो है ना वो हमारा पुराना वाला ही है, तो उसका बेस तो वही है कि हमें स्पाइरल बनाना है। बट ये बाकी जो अब क्लास वन में जो फ्लावर्स है ना उनसे डिफरेंट है, तो हमने ये फ्लावर ये बना लिया बेस। अब इसके ऊपर हमें छोटी वाली लीव्स भी ड्रॉ करनी है, तो इस तरीके से हम लीव्स ड्रॉ करेंगे। एंड अच्छा है, इस वाले फ्लावर को बनाते बनाते आपकी क्लास वन की प्रैक्टिस भी हो जाएगी। सो, ये हमने लीव्स ड्रॉ कर ली हैं। अभी हम इसके ऊपर डार्क वाली लीव्स ड्रॉ करेंगे जैसा हमने आ, किया था अपनी फर्स्ट क्लास में। सो, इस तरीके से ये भी ड्रॉ कर लेंगे और ये आसान ही है, आप लोग I think इतना अभी तक सीख चुके होंगे। सो, इसमें ज़्यादा कुछ बताने वाली चीज़ नहीं है यहाँ पे, ठीक है। अभी इसको हमें आउटलाइन करना है, इस तरीके से हमें इसको आउटलाइन करना है। गाइस बहुत कुछ है मेहंदी में सीखने के लिए, बहुत सारी चीज़ें हैं, इसीलिए मैं बार-बार बोलती हूँ कि चैनल को सब्सक्राइब कर लो एंड बेल आइकन को ज़रूर हिट कर लिया करो, जिससे आपसे नोटिफिकेशंस मिस ना हो। मेहंदी बहुत बड़ा कोर्स है, मतलब कोर्स तो है ही नहीं, मेहंदी कभी ख़त्म ही नहीं हो सकती। जैसे मैथमेटिक्स है ना, मैथमेटिक्स का कोई एंड he नहीं है, ऐसे ही इसका भी कोई एंड नहीं है। नई नई चीज़ें आप खुद से बनाते जाओ, नए नए इन्वेंशन, नई नई क्रिएशन आप करते जाओ, कोई एंड नहीं है। तो इतना करने के बाद I think इतने में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं हुई होगी। इतना करने के बाद आपको यहाँ से ना पान शेप वाली लीव्स बनानी है। जैसे पान होता है ना, पान सबने देखा होगा, तो वो वाली हमें लीव्स बनानी है यहाँ पे। एंड बिलीव मी, ये वाला फ्लावर ना बहुत सुंदर लगता है Mehndi Designs में। इस तरीके से आपको लीव्स बनानी है। और पान सबने देखा है, पान शेप वाली लीव्स I think किसी को प्रॉब्लम नहीं होगी बनाने में। बाहर की तरफ कर्व लेना है एंड इसको जब ऊपर जाते हैं ना तो हल्का सा पॉइंट आउट करना है।
इस तरीके से हल्का सा ऊपर जाते समय थोड़ा सा पॉइंट आउट करना है और बहुत सिंपल तरीके से बन जाता है ये वाला। ओके, सो इतना करने के बाद अभी आपको क्या करना है, हमने सेकंड क्लास में एक फ्लावर में सीखा था, तो उसी तरीके से हम क्या करेंगे कि इसको ऐसे करके सेंटर से इसको डबल लाइन करेंगे हम पॉइंट पे, ठीक है, इस तरीके से, इस तरीके से हम सारी लीव्स में डबल लाइन कर लेंगे। एंड गाइज ट्रस्ट मी, आप ये डिफरेंट टाइप के फ्लावर्स बनाओगे ना मेहंदी डिज़ाइन में तो सब आपकी बहुत तारीफ़ करेंगे, सब कहेंगे कि अरे ये काफ़ी डिफरेंट तरीके की मेहंदी लगाती हैं। एंड इसमें जो हमने सेकंड क्लास में फ्लावर सीखा था उसमें हमने सेंटर वाले को फिल किया था, इसमें हम दोनों साइड फिल करेंगे। सो, मैं इसको भी थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर लेती हूँ गाइज, क्योंकि टाइम वेस्ट करने से कोई फ़ायदा नहीं है, तो इसको हम फास्ट फॉरवर्ड कर लेते हैं। तो गाइज देखा आपने कितना अच्छा फ्लावर बन के तैयार हुआ है। एंड अभी हम चलते हैं नेक्स्ट फ्लावर की तरफ, और उसमें थोड़ा सा आपको ध्यान देने की ज़रूरत पड़ेगी गाइज। उसमें क्या करना है कि आपको पहले तो स्पाइरल, छोटी सी स्पाइरल बनानी है, ज़्यादा बड़ी नहीं बनानी है। तो पहले तो स्पाइरल ही बनाएंगे हम। तो ये हमने स्पाइरल बना ली अपनी। अभी हमें क्या करना है कि इसके ऊपर डायरेक्ट हमें बड़ी वाली लीफ, मतलब जो डार्क वाली लीव्स होती है ना, वो बनानी है। इसमें आपको थोड़ा सा टाइम लगेगा इसको सीखने में, ये थोड़ा सा टफ पड़ेगा आपको। और इस तरीके से हम ये लीव्स बनाएंगे और ज़्यादा नहीं बन पाएंगी, तीन ही बन पाएंगी ये एक बार में, तो that's okay, ठीक है। ये बन गई। अभी हमें क्या करना है कि जो भी गैप्स हैं इसके ऊपर हमें इसी तरीके के लीव्स बनानी है। एंड उसका आसान तरीका मैं आपको बता रही हूँ कि इस तरीके से आप ना आउटलाइन कर लो पहले, ठीक है। आप इस तरीके से आउटलाइन कर लो, वो ज़रूरी नहीं है कि कितना बड़ा करना है, आप इस तरीके से आउटलाइन कर लो एंड then उसको ऊपर से आपको राउंड ही लेना है, ठीक है।
इस तरीके से, ठीक है। देन इसको आप फिल कर दो। मैं बहुत आसान तरीके से बता रही हूँ आपको। देन आप जहाँ पे ये ख़त्म हुआ है वहीं से थोड़ा सा स्पेस दे के आप दोबारा से आउटलाइन लो। ज़्यादा बड़ी नहीं लेनी है, जहाँ तक जा रही है जाने दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। एंड ऊपर से इसको राउंड कर देंगे, ठीक है। इसका शेप अलग आया, इसका शेप अलग आया, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये फ्लावर होता ही ऐसा है। तो इस तरीके से फिल कर देंगे, ठीक है। अभी हम क्या करेंगे कि जहाँ ये ख़त्म हो रहा है इसके नीचे से ले लेंगे, नीचे से या ऊपर से आप ले सकते हो, ठीक है। राउंड कर देंगे ऊपर से, ठीक है। गाइस बैकग्राउंड नॉइज़ आएगा, उसको प्लीज़ आप इग्नोर कर देना, क्योंकि मेरा घर बिल्कुल रोड के पास है, तो बैकग्राउंड नॉइज़ आता ही है, तो थोड़ा सा इग्नोर कर लेना, ठीक है। मेरी वॉइस पे ध्यान ज़्यादा देना है आपको, ठीक है। अभी यहाँ पे क्या है, जगह कम बची है, तो हम क्या करेंगे कि ऊपर से ले लेंगे, यहाँ इसके ऊपर से लेंगे हम, यहाँ तक ले लिया, देन इसको हम राउंड कर देंगे, ठीक है, फिल कर देंगे, ठीक है। अब इसके हम अंदर से लेंगे, थोड़ी सी बड़ी ले ली अब हमने, क्योंकि अब सेकंड टाइम चल रहा है ना हमारी, मतलब एक बार किए हम ओवरलैप कर चुके हैं, सेकंड टाइम ओवरलैप कर रहे हैं, तो इस तरीके से। फिर इसके नीचे से लेंगे हम, ठीक है, इसको भी राउंड कर देंगे, ठीक है। अभी हमें इसको बस यहाँ पे ख़त्म करना है, ठीक है। अब हम चाहें तो इसको और भी इस तरीके से और ज़्यादा ओवरलैप कर सकते हैं, और ज़्यादा लीव्स बना सकते हैं, और चाहे तो हम इतना भी रख सकते हैं। एंड इसके ऊपर हम कुछ ये वाली जो फ्लावर में लीफ है ये वाली बनाएंगे, बट हाफ बनाएंगे। यहाँ से जैसे हम इसको बीच से काट दें तो केवल ऊपर ऊपर का हम हाफ बनाएंगे, ठीक है, इस तरीके से। इस तरीके से हम सिर्फ हाफ ही बनाएंगे। इसको थोड़ा सा आपको प्रैक्टिस करने में टाइम लगेगा गाइज, इसको आपको बनाने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, इसको समझने में, और एक बार में तो शायद आपसे ना बने ये, क्योंकि अगर आपको उतनी अच्छे से मेहंदी आ रही होती तो आप यहाँ नहीं होते, क्लास नहीं ले रहे होते। तो जाहिर सी बात है कि आप सीख रहे हो तभी आप क्लास ले रहे हो, तो ये आपसे एक बार में नहीं बनेगा, इसके लिए थोड़ी सी आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। तो इस तरीके से हम कर सकते हैं।
एंड इसके बाद हम इसमें शेडिंग करेंगे ना तो ये बहुत प्यारा लगेगा। And by the way shading मैं नेक्स्ट वीडियो में ही आपको बताऊंगी। सो गाइज़ आज के लिए uh, मैंने ये फ्लावर्स रखे हैं। I hope या आपको अभी कैमरा अच्छे से कैप्चर कर रहा होगा। सो गाइज़ आज की वीडियो के लिए मैंने ये फ्लावर्स आपके लिए चुने थे, या मतलब मैं चाहती थी इनको आपके साथ शेयर करना। सो या गाइज़ आज की वीडियो में मैं बस इतना ही बता रही हूँ। नेक्स्ट वीडियो में मैं शेडिंग बताऊंगी एंड उसके बाद हम लीव्स पे बात करेंगे, ठीक है। जो भी जो हम लीव्स बनाते हैं ना, पत्तियाँ आप लोग बोलते हो जिनको, पत्तियाँ बनाते हैं, अलग अलग तरीके की पत्तियाँ बनाते हैं और किस तरीके से हम बना सकते हैं। लीव्स को जब फ्लावर्स के साथ में हम ऐड करते हैं ना कि यहाँ से कहीं से लीव्स निकाल दिए तो वो उसकी खूबसूरती और ज़्यादा बढ़ जाती है। तो उसकी बात हम नेक्स्ट टू नेक्स्ट क्लास में करेंगे। पहले तो मैं आपको शेडिंग सिखाऊंगी जिससे कि आपका फ्लावर वाला जो टॉपिक है ना वो पूरा हो जाए, फ्लावर में आपको कोई प्रॉब्लम ना आए। तो शेडिंग और मैं आपको सिखाऊंगी, फ्लावर वाला आपका कंप्लीट हो जाएगा टॉपिक, आप आराम से फिर कोई भी फ्लावर बना सकते हैं। उसके बाद मैं आगे लीव्स की बात करूंगी। सो या गाइज यही था आज के वीडियो में एंड I hope कि आपको वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड बेल आइकन को हिट जरूर कर लेना। सो गाइज मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।